Hello learners, welcome to EDIFICATION. मैं हूं आपका दोस्त और टीचर नीतीश उपाध्याय। आज हम पढ़ेंगे Nelson Mandela की autobiography Long Walk To Freedom का एक excerpt जो आपकी टेक्स्ट बुक में दिया हुआ है। ये Line By Line Explanation है। मैं बिल्कुल क्लासरूम की तरह पढ़ाने की कोशिश करूंगा। अगर आपने पिछले वीडियोस देखे हैं तो आप फेमिलियर होंगे कि कैसे मैं पढ़ाता हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं बिना ज़्यादा देर किए। कहते हैं, लिखते हैं ये मंडेला साहब, tenth May dawned bright and clear. दस मई की सुबह हुई या दस मई आई, काफ़ी वो जो सुबह थी सुंदर थी, चमकदार थी, चमकीली थी। For the past few days I had been pleasantly besieged by dignitaries and world leaders who were coming to pay their respects before the inauguration. पिछले कुछ दिनों से मैं काफ़ी आनंद से घिरा हुआ था उन लोगों के द्वारा, काफ़ी खुश था मैं उन लोगों से घिर के। कौन से लोग थे वो? जो डिग्निटरीज थे और वर्ल्ड लीडर्स थे जो आए थे इनॉग्रेशन में हिस्सा लेने के लिए। इनॉग्रेशन यानी हमारी जो सरकार थी, जिस, जिसके मंत्री शपथ ले रहे थे, वो जो समारोह था वो उस, उस समारोह के लिए ये लोग आए थे। डिग्निटरीज यानी कि सम्मानित लोग, गणमान्य लोग <coughs> और वर्ल्ड लीडर्स सभी आए थे अपना सम्मान दिखाने के लिए। The inauguration would be the largest gathering ever of international leaders on South African soil. कहते हैं कि जो वो शपथ ग्रहण समारोह था, जो इनॉग्रेशन था हमारी गवर्नमेंट का, वो उसके मौके पे ये जो गैदरिंग हुई थी पूरी दुनिया के अंतर्राष्ट्रीय नेताओं की, वो अब तक की साउथ अफ्रीकन ज़मीन पे, South Africa की ज़मीन पे सबसे बड़ी गैदरिंग थी। यानी इसके पहले कभी इतने लोग, इतने अलग-अलग कंट्रीज़ के लीडर्स इकट्ठे कभी नहीं हुए थे South Africa की ज़मीन पे। ऐसा क्यों था? क्योंकि South Africa काफ़ी लंबे वक्त से रंग भेद झेल रहा था। गोरे लोग काले लोगों को खुद से नीचे समझते थे, जिनकी चमड़ी का रंग काला है उनको, और जिसकी वजह से South Africa का बहुत सी कंट्रीज़ ने एक्चुअली बॉयकॉट किया हुआ था। उसके बाद जब Nelson Mandela की कहानी शुरू होती है, Nelson Mandela जेल जाते हैं, स्ट्रगल करते हैं, शायद 28 या 27 इयर्स वो जेल में थे, 64 से 92 तक शायद। उसके बाद जो वो निकलते हैं और उनकी सरकार बनती है, उसके बाद ही चीज़ें बदलनी शुरू होती हैं, तभी जाके उस, उनकी कंट्री में लोग आना शुरू होते हैं। तो ये, ये कहानी वहीं से शुरू होती है जब इन, इन्होंने शपथ ग्रहण किया था South Africa के नए रिपब्लिक ऑफ South Africa के पहले प्रेसिडेंट के तौर पे।
आगे कहते हैं कि the ceremonies took place in the lovely sandstone amphitheatre formed by the Union Buildings in Pretoria. जो सेरेमनीज थी, जो भी कार्यक्रम थे, वो कहाँ हुए? काफ़ी सुंदर जो सैंडस्टोन का बना हुआ एम्पी थिएटर था, जो चारों तरफ से यूनियन बिल्डिंग से घिरा हुआ था प्रिटोरिया में। मतलब एम्पी थिएटर बेसिकली एक गोल सी बिल्डिंग होती है, बिल्डिंग होती है जिसके बीच में खुली जगह होती है। वो इकलौती बिल्डिंग नहीं होती, कई चीज़ों से घिरी होती है, एक स्टेडियम टाइप का भी होता है वो। एम्पी थिएटर बहुत अलग-अलग स्ट्रक्चर्स होते हैं। <coughs> तो उस एम्पी थिएटर में सारे कार्यक्रम हुए जो प्रिटोरिया की यूनियन बिल्डिंग से घिरा हुआ था, उनके बीच में था। For decades this had been the seat of white supremacy and now it was the site of a rainbow gathering of different colors and nations for the installation of South Africa's first democratic non-racial government. कहते हैं सदियों तक ये गोरों की सुप्रीमेसी की जगह थी। ये जो जगह थी यहाँ से गोरी सरकारों ने अपनी सुप्रीमेसी दिखाई है। प्रभुता कहा जाता है, दूसरों से ऊपर होने का भाव ये होता है सुप्रीमेसी, वो दिखाया। लेकिन आज ये जो जगह थी ये कैसी जगह बन चुकी थी जहाँ अलग-अलग तरह के लोग थे, rainbow gathering of different colours, काले गोरे का कोई भेद नहीं था। कुछ एशियंस थे, कुछ काले, कुछ मतलब ब्लैक्स थे जो अफ्रीकन लोग होते हैं, नामीबियन वगैरह उनको शायद ये लोग कहते होंगे। कुछ वाइट्स थे जो वेस्टर्न लोग होते हैं वो, कुछ एशियंस थे जो हम लोग हैं। अलग-अलग तरीके के लोगों की गैदरिंग थी, तो वो रेनबो गैदरिंग थी। ये सब लोग किस लिए इकट्ठा हुए थे? Installation of, for the installation of South Africa's first democratic non racial government. South Africa की पहली डेमोक्रेटिक यानी लोगों द्वारा चुनी गई लोकतांत्रिक प्रजातांत्रिक नॉन रेशियल गवर्नमेंट, जहां काले गोरे का कोई भेद नहीं था। इसके पहले सरकारों में किसी तरह की कैबिनेट्स में ब्लैक्स को, काले लोगों को हिस्सा नहीं लेने दिया जाता था। लेकिन ये जो गवर्नमेंट थी वो नॉन रेशियल गवर्नमेंट थी, यहाँ काले गोरों का कोई भेद नहीं था और ये डेमोक्रेटिक भी थी, सभी लोगों ने मिलजुल के चुनी थी। उसके पहले काले लोगों को वोट भी नहीं देने का अधिकार भी नहीं था। सफरेज जो आप लोगों ने पढ़ा होगा वो नहीं मिला हुआ था। On that lovely autumn day I was accompanied by my daughter Zenani. उस सुहाने पतझड़ के दिन में मैं किसके साथ था? मेरी बेटी ज़ेनानी जो मेरे साथ थी। On the podium Mister de Klerk was first sworn in as second deputy president. Podium पे सबसे पहले किसको, किसने शपथ ली? मिस्टर डी क्लर्क ने। उन्होंने किसकी शपथ ली? वो दूसरे उपराष्ट्रपति बने।
Then Thabo Mbeki was sworn in as first deputy president. उसके बाद थाबो एम्बेकी बने पहले उपराष्ट्रपति, यानी कि दो उपराष्ट्रपति उन्होंने बनाए थे, Thabo Mbeki first deputy president और जिनका नाम था डी, मिस्टर डी क्लर्क, वो सेकेंड डेप्यूटी प्रेसिडेंट। एक चीज़ मैं यहाँ आप लोगों को समझा देना चाहूँगा, फर्स्ट डेप्यूटी और सेकेंड डेप्यूटी का क्या मतलब होता है। प्रेसिडेंट अगर एबसेंट हैं, किसी वजह से वो बीमार हैं या मर जाते हैं, तो फर्स्ट डेप्यूटी प्रेसिडेंट को एलिवेट किया जाता है, यानी वो प्रेसिडेंट बन जाएँगे और second deputy president first deputy president बन जाएँगे। और दुर्भाग्य से मान लीजिए कि उनके जाते हैं ये भी चल दिए किसी वजह से, ये भी एबसेंट हो गए या किडनैप हो गया, फर्स्ट डेप्यूटी प्रेसिडेंट जो अभी इंटरिम प्रेसिडेंट बने हुए थे, तो उनके पीछे वाले वो फिर से उनको एलिवेट कर दिया जाएगा, प्रेसिडेंट की जगह वो ले लेंगे। तो खैर उसके बाद when it was my turn I pledged to obey and uphold the constitution and to devote myself to the wellbeing of the republic and its people. कहते हैं जब मेरी बारी आई राष्ट्रपति के पद पे शपथ लेने की, तो मैंने शपथ ली कि मैं इस देश के संविधान का पालन करूँगा। प्लीज़ का मतलब होता है शपथ लेना, ओबे मतलब उसको मानना, उसका पालन करना, एंड अपहोल्ड और मैं उसकी रक्षा करूँगा। किसकी? मेरे देश की संविधान की। And to devote myself to the wellbeing of the republic and its people. मैंने ये भी शपथ ली कि मैं खुद को समर्पित कर दूँगा अपने इस राष्ट्र के लोगों के, लोगों की भलाई के लिए। वेलबींग का मतलब होता है भलाई, अपने इस राष्ट्र की भलाई और इसके लोगों की भलाई के लिए मैं खुद को समर्पित कर दूँगा। To the assembled guests and the watching world I said. अब जो मेहमान इकट्ठा हुए थे और जो दुनिया भर में लोग हमें देख रहे थे, मैंने उनसे कहा, क्या कहा? इनकी छोटी सी एक स्पीच है जो यहाँ दी हुई है। Today all of us do by our presence here confer glory and hope to newborn liberty. कहते हैं आज सब जो हम लोग यहाँ हैं, यहाँ अपनी उपस्थिति से हम इस नई नई बनी हुई लिबर्टी, इस नई पाई हुई लिबर्टी यानी आज़ादी को कॉन्फर ग्लोरी, इस आज़ादी को हम एक तरीके की भव्यता दे रहे हैं। कॉन्फर का मतलब होता है प्रेजेंट करना, गिव करना, गिव यहाँ दिया भी हुआ है। तो हम इस नई आज़ादी को एक तरीके से और सुंदर बना रहे हैं यहाँ इकट्ठा होके। Out of the experience of an extraordinary human disaster that lasted too long must be born a society of which all humanity will be proud. कहते हैं कि एक लंबे समय तक जो मानवीय त्रासदी चली है, काफ़ी अनोखी मानवीय त्रासदी जो चली है, रंग भेद की बात हो रही है, apartheid की, उससे एक ऐसे समाज का निर्माण निकल के होना चाहिए जिस पे पूरी मानवता को गर्व हो। क्या कहना चाहते हैं ये कि लंबे वक्त तक हमने, यानी हम जो काले लोग थे हमें अफ्रीका के, सॉरी अफ्रीका के, उनने काफ़ी प्रताड़नाएँ झेली हैं और तब जाके आज हम यहाँ आए हैं। लेकिन अब हम एक ऐसे, एक ऐसे समाज का निर्माण करें जिस पे पूरी दुनिया को और इंसानियत को गर्व हो कि वो एक देश था जहाँ काले लोगों के साथ इतना बुरा बर्ताव हुआ, लेकिन आज काले और गोरे सभी मिलके वहाँ पे अच्छे समाज का, अच्छे राष्ट्र का निर्माण कर रहे हैं। आगे कहते हैं ये कि we who were outlaws not so long ago have today been given the rare privilege to be host to the nations of the world और world on our own soil. कहते हैं हम जो अभी कुछ दिन पहले तक, not so long ago, ज़्यादा दिन नहीं हुए, हम जो कुछ दिन पहले तक आउटलॉज थे, यानी एक तरीके से क्रिमिनल्स थे हम, हम आज हमें एक अनोखा सौभाग्य प्राप्त हुआ है कि हम पूरी दुनिया के सभी राष्ट्रों की मेज़बानी यहाँ अपनी ज़मीन पे कर रहे हैं, हम उनका स्वागत कर रहे हैं। हम लोग जो कुछ समय पहले तक क्रिमिनल्स माने जाते थे इस देश में, हम काले लोग, आज हम ही स्वागत कर रहे हैं अलग-अलग तरह के लोगों का यहाँ हमारी ज़मीन पे। We thank all of our distinguished international guests for having come to take possession with the people of our country of what is after all a common victory for justice, for peace, for human dignity. Possession, possession का मतलब होता है अधिकार, स्वामित्व, किसी चीज़ को अपने कब्जे में लेना। क्या कहते हैं ये? मैं धन्यवाद करूँगा उन सभी सम्मानित अंतर्राष्ट्रीय अतिथियों का जो यहाँ आए हैं हिस्सा लेने के लिए इस जीत में, जो हम सबकी जीत है आखिरकार, ना सिर्फ इस देश के लोगों की है बल्कि न्याय की जीत है, शांति की जीत है और मानवीय गरिमा की जीत है, मानवीय सम्मान की जीत है। क्या है ये? जो हमने आखिरकार अपनी बेड़ियाँ तोड़ी हैं, रंगभेद को जीता है। We have at last achieved our political emancipation. We pledge ourselves to liberate all our people from the continuing bondage of poverty, deprivation, suffering, gender and other discrimination. कहते हैं हमने आखिरकार खुद को आज़ाद कर लिया है राजनैतिक बंधनों से।
हम कसम खाते हैं, शपथ लेते हैं कि हम हमारे राष्ट्र के सभी लोगों को आज़ाद कर देंगे उन सभी बंधनों से जो अलग-अलग तरह के जो बंधन हैं, जैसे गरीबी का बंधन, वंचित होने का बंधन, यानी कि आप कुछ कुछ लोगों को बेसिक चीज़ें भी नहीं मिल पा रही हैं उनका, और हर तरह की पीड़ा का बंधन, जेंडर यानी कि जो लिंग के आधार पे महिलाओं के साथ भेदभाव होता है वो उसके बंधन, और हर तरीके का डिस्क्रिमिनेशन, किसी भी तरीके के भेदभाव को, हर तरीके के भेदभाव को हम ख़त्म करेंगे, उससे अपने देश के लोगों को आज़ाद करेंगे। कहते हैं never never and never again shall it be that this beautiful land will again experience the oppression of one by another. कहते हैं कि नहीं होगा कभी भी और कभी भी नहीं होगा ऐसा कि इस खूबसूरत देश में, इस खूबसूरत ज़मीन पे किसी भी एक इंसान पे कोई दूसरा अत्याचार करे। The sun shall never set on so glorious a human achievement. कहते हैं कि ये जो हमारी मानवीय उपलब्धि है, बहुत भव्य मानवीय उपलब्धि, पूरी मानवता की जो जीत है, जो हम लोग आज यहाँ आए हैं रंग भेद को जीत के, आखिर काले लोगों ने सरकार बनाई है, सरकार में हिस्सा लिया है, ये जो उपलब्धि है इसका सूर्य कभी अस्त नहीं होना चाहिए, यानी कि इसको कभी भी कमज़ोर नहीं पड़ने देना होगा। Let freedom reign, God bless Africa. चारों तरफ स्वतंत्रता का शासन हो, यानी कि आज़ादी चारों तरफ फैले, भगवान ईश्वर अफ्रीका को आशीर्वाद दें, ईश्वर अफ्रीका की रक्षा करें। ये भाषण दिया मैंने। उसके बाद a few moments later we all lifted our eyes in awe as a spectacular array of South African jets, helicopters and troop carriers roared in perfect formation over the Union buildings. कहते हैं कुछ समय बाद हम सबने अपनी आँखें उठाई अचंभित होकर और क्या देखा कि बड़े एक खूबसूरत तरीके से सजावटी अंदाज में, एरे कहा जाता है ना, बिल्कुल एक अच्छा सा फॉर्मेशन हो। आपने रिपब्लिक डे परेड पे देखा होगा किस तरीके की फॉर्मेशन होती है, हवा में भी और ज़मीन पे भी कायदे से सजी हुई, उसको कहते हैं एरे। तो काफ़ी खूबसूरत एरे बना हुआ था साउथ अफ्रीकन जेट्स का, हेलीकॉप्टर्स का और ट्रूप कैरियर्स का, जो रोर कर रहा था, यानी चिंघाड़े मारा था, आवाज़ कर रहा था, काफ़ी खूबसूरत परफेक्ट फॉर्मेशन में यूनियन बिल्डिंग्स के ऊपर। ये जो सरकारी कार्यालय थे, यूनियन बिल्डिंग्स थी, उनके ऊपर से ये उड़ रहे थे एयरक्राफ्ट्स।
It was not only a display of pinpoint precision and military force, but a demonstration of the military's loyalty to democracy, to a new government that had been freely and fairly elected. कहते हैं बस ये एक सफाई नहीं दिखा रहे थे कि हम कितनी सफाई से उड़ा सकते हैं, हमारी मिलिट्री कितनी मजबूत है, कितनी सफाई से हम ये चीज़ें कर सकते हैं, बल्कि ये एक डेमोन्स्ट्रेशन था, एक नज़ारा समझिए कि दिखाया जा रहा था। एक डेमो देते हैं जब, अक्सर आपने देखा होगा लोग डेमो क्लास देते हैं, यानी कि बताते हैं कि हाँ मैं कितना कैपेबल हूँ। तो ये जो डेमोन्स्ट्रेशन हो रहा था ये किस चीज़ का था और मिलिट्री की लॉयल्टी का, यानी हमारे देश की सेना के की वफादारी का, किसके प्रति, हमारी सरकार के प्रति। ये नई सरकार जो आज़ादी से बनी है और काफ़ी फेयरली इलेक्टेड, यानी कि सही तरीके से इसको चुना गया है। पहले लोग, पहले इलेक्शंस जो होते थे उनमें काले लोगों को वोट नहीं देने दिया जाता था। बहुत से कंट्रीज़ में आपने पढ़ा होगा कि जिनके पास ज़मीन थी सिर्फ वहीं वोट दे सकते थे, लेकिन ये एक देश पे जो सरकार रूल कर रही है उसको देश भर के लोगों ने चुना है और इसके प्रति आर्मी अपनी वफादारी दिखा रही है। आगे क्या कहते हैं, only moments before the highest generals of the South African Defence Force and police, their chests bedecked with ribbons and medals from days gone by, saluted me and pledged their loyalty. कुछ ही देर पहले हमारी साउथ अफ्रीकन डिफेंस फोर्स और पुलिस के जो हाईएस्ट जनरल्स थे, बड़े-बड़े अधिकारी थे, जिनकी छाती पे ढेर सारे रिबन और मेडल सजे हुए थे, फ्रॉम डेज गॉन बाय यानी पिछले दिनों के जो बीत चुका अतीत के, उन लोगों ने मुझे सैल्यूट किया, मुझे सलाम किया और अपनी शपथ ली, वफादारी की शपथ ली। I was not unmindful of the fact that not so many years before they would not have saluted but arrested me. कहते हैं ऐसा नहीं है कि मैं अनमाइंडफुल था, यानी मेरे ख्याल में ये बात नहीं थी कि कुछ साल पहले अगर इन लोगों ने मुझे देखा होता तो इन्होंने सैल्यूट नहीं किया होता, बल्कि अरेस्ट कर लिया होता तुरंत। वो ऐ-, ऐसा ही काले लोगों के साथ होता था, इसलिए ये कह रहे हैं। कहते हैं आगे कि finally a chevron of Impala jets left a smoke trail of the black, red, green, blue and gold of the navy South African flag. कहते हैं उसके बाद एक शेवरन उड़ा इम्पाला जेट्स का, लिखा हुआ है यहाँ pattern in the shape of a V. आपने देखा होगा रिपब्लिक डे परेड पे ऊपर उड़ते हैं वी के फॉर्मेशन में, जैसे चिड़िया उड़ती है ना, एक के पीछे दो, दो के पीछे फिर दो, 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 ऐसे।
तो वी की फॉर्मेशन में शेवरन इम्पाला जेट्स का उड़ा और पीछे धुआँ छोड़ रहा था किन रंगों का? काला, लाल, हरा, नीला और सुनहरा, जो कि South Africa के नए झंडे के चिन्ह थे, रंग थे। The day was symbolized for me by the playing of our two national anthems and the visions of whites singing Nkosi Sikelel Africa and blacks singing Dies Diem, the old anthem of the Republic. कहते हैं वो दिन मेरे लिए उसका जो महत्व था वो और एक तरीके से था, क्योंकि उस दिन दो राष्ट्रगान हमारे देश के बज रहे थे। गोरे लोग गा रहे थे एनकोसी सिकेलेल अफ्रीका और काले लोग गा रहे थे डाइस डेम, जो असल में हमारे रिपब्लिक का पुराना एंथम था। Although that day neither group knew the lyrics of the anthem they once despised, they would soon know the words by heart. हालांकि उस दिन दोनों में से, यानी कि काले लोगों को, गोरे लोगों को, किसी को ये नहीं पता था कि वो जो गीत गा रहे हैं जिससे एक बार उन्हें इतनी नफरत पहले हुआ करती थी, उसके लिरिक्स क्या है, यानी उसमें असल में कहा क्या गया है। लेकिन जल्दी ही एक एक शब्द को वो लोग जान जाने वाले थे बिल्कुल अच्छे से। क्या कहा गया है यहाँ पे एक्चुअली देखिए, समझिए आप। दो एंथम्स थे, एक पुराना एंथम था डाई स्टेम, जिसको गोरे लोग गाते थे जब काले लोगों का दमन होता था, तब ये हुआ करता था एंथम। तो ऑब्वियस सी बात है इस एंथम से काले लोगों को नफरत हो गई थी। और नए राष्ट्र का जब निर्माण हुआ तो नया एंथम बना एनकोसी सिकेलेल अफ्रीका। और इसको अब सीधी सी बात है, इसमें काले लोगों को जगह मिली थी नए राष्ट्र में जिसका ये गीत था, तो गोरे लोगों को हो सकता है इससे नफरत हो। और आज के दिन गोरे लोग उस गीत को गा रहे थे जिससे उन्हें नफरत थी, जो नया गीत था, और काले लोग उस गीत को गा रहे थे जिससे उन्हें नफरत थी, जो पुराना गीत था। और उस वक्त गाते वक्त इन लोगों को एग्जैक्ट मतलब पता नहीं था इन दोनों में से किसी भी गीतों का, लेकिन जल्दी ही उन लोगों को पता चल जाने वाला था, ऐसा इस पैराग्राफ में इन्होंने कहा है। On the day of the inauguration, the inauguration, I was overwhelmed with a sense of history. कहते हैं ये कि वो जो दिन था इनॉग्रेशन का, शपथ ग्रहण का, उस दिन मेरे अंदर इतिहास की एक अजीब सी भावना भर गई थी कूट कूट के। ओवरवेल्म का मतलब है बहुत ज़्यादा भर जाना। In the first decade of the twentieth century, a few years after the bitter Anglo-Boer War and before my own birth, the white-skinned peoples of South Africa patched up their differences and erected a system of racial domination against the dark-skinned peoples of their own land. क्या कहते हैं कि 20वीं शताब्दी की शुरुआती दशकों में, यानी 1910-1920 के दशक में, एंग्लो बोअर वॉर के कुछ सालों के बाद, एंग्लो बोअर वॉर जो इंग्लिश लोग, फ्रेंच लोग और डच लोगों के बीच में शायद हुआ था, तो वो जो युद्ध हुआ था उसके बाद और मेरे जन्म से कुछ समय पहले जो गोरे लोग थे, ये लोग जो आपस में लड़ रहे थे, गोरे लोग अफ्रीका पे राज करने के लिए, डच थे और फ्रेंच तो वहाँ के थे ही और इंग्लिश लोग थे, इन लोगों ने पैच्ड अप their differences, अपने मतभेद भुला लिए थे कि भाई चलो हम लोग क्यों लड़ रहे हैं फालतू में, हम लोग तो सभी गोरी चमड़ी वाले हैं, and erected a system of racial domination against the dark skin peoples of their own land. और उन लोगों ने क्या किया था कि इकलौत एक सॉरी इकट्ठे होके अपने मतभेद भुला के उन लोगों ने एक रंग भेदी डोमिनेशन, मतलब उनका एक तरीके से दमन शुरू कर दिया था, उनके ऊपर अत्याचार शुरू कर दिया था। किनके खिलाफ शुरू कर दिया था? वो लोग जो उसी ज़मीन पे रहने वाले, उन्हीं की ज़मीन पे रहने वाले काले लोग थे, डार्क स्किन पीपल, उनके खिलाफ उन्होंने इलेक्ट का मतलब खड़ा कर देना, एक सिस्टम खड़ा खड़ा कर दिया था जिसमें रंग भेद होता था उन लोगों के साथ। आगे ये कहते हैं कि the structure they created form the basis of one of the harshest most inhumane societies the world has ever known. और ये जो स्ट्रक्चर उन्होंने खड़ा किया था, ये जो रंग भेद उन्होंने शुरू किया था, इसने आगे आने वाले जो दुनिया ने कभी भी नहीं देखा था वैसे एक सबसे कठोर और सबसे अमानवीय समाज का निर्माण किया जिससे दुनिया अनजान थी। Now in the last decade of the twentieth century and my own eighth decade as a man, that system had been overturned forever and replaced by one that recognized the rights and freedoms of all peoples regardless of the color of their skin. तो ये चीज़ बीसवीं शताब्दी के शुरुआती दशकों में हुई थी और आज यानी कि बीसवीं शताब्दी के अंतिम दशकों में जब मैं खुद अस्सी साल का हो गया हूँ, एट्थ डिकेड मतलब मेरा आठवां दशक शुरू हो गया है, तो ये सिस्टम ख़त्म हो चुका है। इस रंग भेद को, इस रंग भेद वाले सिस्टम को हमने आखिर ख़त्म कर दिया है हमेशा के लिए और उसको रिप्लेस कर दिया है एक ऐसे सिस्टम से जहाँ सभी लोगों के हितों की, सभी लोगों के अधिकारों की, सभी की स्वतंत्रता की रक्षा होगी, सभी की स्वतंत्रता को पहचान मिलेगी, चाहे उनकी चमड़ी का रंग कुछ भी हो। That day had come about through the through the in uh, sorry unimaginable sacrifices of thousands of my people, people whose suffering and courage can never be counted or repaid. कहते हैं कि ये जो दिन आया है ये मेरे हजारों लोग जो हमारे थे, मेरे कम्युनिटी के जो लोग थे, उनकी सेक्रीफाइसेस यानी कि उनके बलिदान से ये आया है। ऐसा बलिदान जो अनइमेजिनेबल है, अकल्पनीय है, जिसकी हम कल्पना नहीं कर सकते, उनके साहस और बलिदान से ये आया है। ऐसा बलिदान और साहस जिसे ना तो काउंट किया जा सकता है ना रिपे किया जा सकता है, यानी ना गिना जा सकता है और ना उसका मोल चुकाया जा सकता है। यही होता है, हम लोग चंद्रशेखर आज़ाद, भगत सिंह, सुभाष चंद्र बोस, जिन्होंने कुर्बानियाँ दी हमारे लिए, क्या हम कभी उनका एहसान चुका पाएंगे? ऐसा संभव ही नहीं। तो इसी तरीके से बहुत से लोगों ने कुर्बानियाँ दी जिसकी वजह से इस राष्ट्र का निर्माण हुआ था, आज ये इस जगह पे था, ऐसा Nelson Mandela कह रहे हैं। I felt that day as I have on so many other days that I was simply the sum of all those African patriots who had gone before me. कहते हैं कि उस दिन मुझे ऐसा एहसास हुआ जो मुझे बाकी दिनों पे भी कई बार एहसास होता रहता था कि मैं कोई अलग चीज़ नहीं हूँ, मैं तो बस मेरे से पहले आए हुए अफ्रीका के राष्ट्रभक्तों का एक तरीके से जोड़ हूँ। यानी मेरे पहले जो लोग आए थे उन लोगों की, मतलब उन लोगों की वजह से मैं यहाँ हूँ, उन्होंने जो चीज़ें डाली वो ही मुझ में आई और मैं फिर आगे यहाँ तक पहुँचा। That long and noble line ended and now began again with me. कहते हैं कि वो जो एक लाइन शुरुआत हुई थी, एक लंबी लकीर शुरू हुई थी, लंबी और काफ़ी नोबल, नोबल मतलब, अ, गरिमा मैं कह सकते हैं, तो वो लकीर जो कुर्बानियों से शुरू हुई थी बहुत से लोगों की, वो आके मुझ पे ख़त्म होती है, मेरी कुर्बानी पे जो मैंने 28 साल जेल में गुजारे, और यहाँ से वो फिर शुरू होती है एक आज़ादी के साथ। ये कहना चाहते हैं। I was pained that I was not able to thank them and that they were not able to see what their sacrifices had wrought. मुझे बस एक ही चीज़ का दुख था, मुझे दर्द था इस बात का कि मैं उनका धन्यवाद नहीं कर पाया। किनका? उन लोगों का जिन्होंने मुझसे पहले ये बलिदान दिए हैं, जिनकी वजह से मैं यहाँ तक पहुँचा हूँ। मैं उनके बलिदान को धन्यवाद नहीं कर पाया, इसका मुझे दुख है। और मुझे दुख है कि वो नहीं देख पाए कि उनके बलिदान ने, उनके त्याग ने और उनकी कुर्बानियों ने क्या दिन दिखाया है, क्या चीज़ें लाई हैं। रॉट का मतलब होता है लाना, अचीव करना, पाना। तो ये चैप्टर थोड़ा लंबा हो जाएगा अगर हम लोग ज़्यादा यहाँ आगे बढ़े तो। इस वीडियो को मैं यहीं रहने देता हूँ, मैं दूसरा पार्ट साथ में बना के लिंक नीचे डाल दूंगा, आप लोग लिंक डिस्क्रिप्शन में चेक कर लें। मिलते हैं उसमें, तब तक stay safe, take care and keep learning.
उम्मीद करता हूँ आपको ये लेसन समझ में आया होगा। अगर ऐसा है तो प्लीज़ लाइक का बटन दबाइए वीडियो अच्छा लगा हो तो, और साथ में नीचे कमेंट करके हमें ज़रूर बताइए अगर वीडियो नहीं पसंद आया, या आप ये भी बता सकते हैं कि आप आने वाली वीडियोस में क्या चाहते हैं। शेयर ज़रूर कीजिए अपने दोस्तों के साथ अगर पसंद आया हो, और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए हमारे चैनल को।